अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे और अल्लाह सबको खैरियत से रखे। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग CS101 के जो असाइनमेंट नंबर 1 का जो सोल्यूशन है वो आप लोगों के साथ डिस्कस करेंगे। तो अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो लाजमी चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाजमी लाइक शेयरिंग करके जाइएगा। अगर आप वर्चुअल यूनिवर्सिटी के अंदर नए आए हैं तो हमारे चैनल को बार विजिट लाजमी करिएगा, क्योंकि मैंने यहाँ पे आप लोगों के लिए 127 प्लस वीडियो जो है अपलोड कर दी हैं, जो कि आप लोगों के लिए मिड टर्म एग्जाम, आपके फाइनल टर्म एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगी। पिछले सेमेस्टर में भी काफ़ी ज़्यादा बच्चों ने जो है वो यहाँ से अपनी CS101 की तैयारी करके अपना CS101 का जो एग्जाम है उसको पास आउट किया है। तो लाजमी चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर लें और विजिट लाजमी कर लें, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना आज का लेक्चर। यहाँ पे मैंने असाइनमेंट का जो क्वेश्चन फाइल है आप लोगों के लिए ओपन करके रखा है। ये हमारे पास क्वेश्चन फाइल है CS101 की असाइनमेंट नंबर 1 का। अब इसके अंदर इंपॉर्टेंट सेक्शन जो है उसको आप एक बार देख लें। इंपॉर्टेंट सेक्शन हमारे पास पहली डेडलाइन है कि डेडलाइन क्या है इस असाइनमेंट की, दिसंबर 5 जो है इसकी लास्ट डेट है सबमिट की। और यहाँ पे कुछ रूल एंड रेगुलेशन लिखे गए हैं। मेनली यही है कि आपको डॉक्यूमेंट फाइल के अंदर इसको सबमिट करवाना है और कोई भी अदर फॉर्मेट जो इसके अंदर एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। कुछ इसके ऑब्जेक्टिव्स दिए गए हैं कि इस असाइनमेंट को बनाने के लिए आपको किस किस चीज़ का कॉन्सेप्ट आना चाहिए, आस्की इनकोडिंग सिस्टम आनी चाहिए, मेमोरी यूनिट्स का पता होना चाहिए और बुलियन लॉजिक ऑपरेशंस के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है। हमारे पास जो सबसे पहला क्वेश्चन है उसके अंदर क्या कहता है, कहता है divide the following string of a binary number into 8 bit binary numbers and then convert it into each 8 bit binary into equivalent text by using the ASCII code। यानी कि हमारे पास ये जो बाइनरी वैल्यू दी गई है, बाइनरी कौन सी वैल्यू होती है, 0 1 की ज़ुबान, जो कि हमारे पास कंप्यूटर जो है ज़ुबान बोलते हैं उसे हम कहते हैं बाइनरी ज़ुबान, यानी कि 0 1 की ज़ुबान, ठीक है। अब यहाँ पे हमारे पास ये जो बाइनरी दी गई है, हमने इसका सबसे पहला काम क्या करना है कि 8 इक्वल पार्ट के अंदर डिवाइड करना है, यानी कि जितने भी ये नंबर्स हैं आप इनको पहले 8 इक्वल पार्ट्स के अंदर डिवाइड करना है, ठीक है। अब मैंने यहाँ पे पहले इसको सबसे पहले 8 इक्वल पार्ट्स में जो है वो डिवाइड किया है, ठीक है। यहाँ पे आप देख लें, मैंने इनको सबसे पहले 8 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। अब डिवाइड करने के बाद आपने करना क्या है, आपने यहाँ पे चेक करना है कि आपका ये जो 8 बिट बाइनरी है ये बेसिकली किस आस्की कोड के इक्वल बनता है। अब ये चेक करने के लिए आपने सिंपली क्या करना है, आपने यहाँ से 8 लेटर्स कॉपी करने हैं। कॉपी करने के बाद जैसे मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, कॉपी करनी है आपने, ठीक है। कॉपी करने के बाद आपने यहाँ पे सिंपली चले जाना है इस वेबसाइट के अंदर। इस वेबसाइट के ऊपर जाकर आपने इसको यहाँ पे पेस्ट करना है और ट्रांसलेट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे ट्रांसलेट के ऊपर क्लिक करेंगे आपको ये आस्की कोड जो जनरेट करके देगा। याद रखिएगा हमेशा कि हर एक बाइनरी वैल्यू के आस्की कोड लाजमी होता है। अब चाहे इसको गूगल पे सर्च करके यहाँ पे लिख लें, चाहे आप यहाँ पे इस वेबसाइट के ऊपर ले जाकर लिख लें, बहुत ज़्यादा वेबसाइट्स हैं, लेकिन एक बात हमेशा याद रखिएगा कि हर एक बाइनरी वैल्यू का अलग अल्फ़ाबेट होता है, ठीक है। जो कैपिटल अल्फ़ाबेट होते हैं उनकी अलग बाइनरी होती है, जो स्मॉल अल्फ़ाबेट होते हैं उनकी अलग बाइनरी होती है। तो ये ये नहीं आपने करना कि यहाँ पे कैपिटल you की बजाय स्मॉल you लिखा हो, यहाँ पे स्मॉल एन की जगह आपने कैपिटल एन लिखा हो। ये गलती आपने बिल्कुल नहीं करनी, क्योंकि मैंने काफ़ी ज़्यादा मिस्टेक देखी हैं इस असाइनमेंट के अंदर, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर दो के अंदर क्या कहता है, कहता है write the name of the smallest unit of memory. जो हमारे हमारे पास स्मॉलेस्ट यूनिट होता है मेमोरी का, वो बाइट होता है, बिट नहीं होता। काफ़ी लोगों ने यहाँ पे बिट लिखा हुआ है, बट बाइट होता है सबसे छोटा स्मॉलेस्ट यूनिट मेमोरी का। यहाँ पे आप लोग देख भी लें, मैंने इसलिए यहाँ पे खोल के रखी है बुक, ये देखें आपके सामने मैं बुक खोल के रख रहा हूँ, ठीक है। क्या ताकि आपको पता हो कि भाई आपको जो मेमोरी का स्मॉलेस्ट यूनिट है वो बाइट है, बिट नहीं है। यहाँ पे काफ़ी लोगों ने बिट लिखा हुआ है। देखिए वन बाइट बाइट जो होता है वो इक्वल होता है एट बिट्स के, ठीक है। इसलिए मैंने वाज़ेह तौर पर यहाँ पे लिख दिया कि भाई a byte is the smallest unit of memory use in today computing, byte consist of eight bits. अब एक बाइट जो होता है उसके अंदर एट बिट्स होती हैं, ठीक है। अब आप लोगों ने यहाँ पे बिट ही लिखी हुई है सबने। A byte is use to encode a single number, letter और सिंबल। अब चाहें तो आप इतना ही लिख दें, काफ़ी इसमें ज़्यादा डिटेल्स जाने की जरूरत नहीं है, आप सिंपली इतना ही लिख दें तो आपका आंसर जो है यहाँ तक भी सही है, ठीक है। अब कहता है fill in the blank by performing memory unit conversion convergence, ठीक है। अब मेमोरी यूनिट कन्वर्जेंस आपने परफॉर्म करनी है, ये हमारे पास दिया गया है। अब यहाँ पे कहता है जी फाइव बाइट जो होती हैं किसके इक्वल होती हैं, कितने बिट्स के। उसके बाद दस किलो बाइट जो होती हैं किसके इक्वल होती हैं, पंद्रह एम बी जो होते हैं किस कितने के बी के इक्वल होता है, बीस जी बी जो होता है वो कितने एम बी के इक्वल होता है, पच्चीस टी बी जो होता है कितने जी बी के इक्वल होता है। अब ये समझाने के लिए मैंने यहाँ पे वाज़ेह तौर पे आपके लिए इसलिए जो यहाँ पे निकाल के पहले ही बुक से डाटा रख लिया था ताकि आपको मैं समझा सकूँ। देखिए सबसे पहले हमारे पास बाइट आ गई, अब यहाँ पे पाँच बाइट्स हैं। अभी यहाँ पे हमारे पास क्या है, एक बाइट, ठीक है। एक बाइट जो होती है वो आठ बिट्स के इक्वल होती है, ठीक है। अब इसको आप यहाँ पे देखें पाँच हैं तो आठ को आप मल्टीप्लाई कर लें पाँच के साथ, हमारे पास कितने हो गए, चालीस बिट्स हो गए। वही चालीस बिट्स आपने यहाँ पे उठा के लिख देने हैं, ठीक है। मैं आपको यहाँ पे दिखा भी देता हूँ, मैंने इस तरह इसको यहाँ पे चालीस बिट लिख दिए। उसके बाद ये हमारे पास के बी आ गए, तो एक हज़ार चौबीस के बी जो होता है वो मिला के हमारे पास एक बाइट जो है वो एक के बी बनाता है, ठीक है। एक हज़ार चौबीस बाइट्स मिला के हमारे पास एक के बी बनाते हैं। फिर इस तरह हमारे पास एक हज़ार चौबीस के बी मिला के एक एम बी बनाते हैं। इस तरह फिर एक हज़ार चौबीस एम बी मिला के एक जी बी बनता है। फिर इस तरह एक चौबीस जी बी मिला के एक टी बी बनाता है। अब यहाँ पे इसलिए मैंने सारा तौर वाज़ेह तौर पे लिख दिया, लेकिन काफ़ी लोगों ने यहाँ पे गलतियाँ की हुई हैं, मैं असाइनमेंट्स देख रहा था। उसके बाद हमारे पास जो थर्ड क्वेश्चन है उसके अंदर हमें एक डायग्राम दी गई है। इस डायग्राम के अंदर हमें कह रहा है बेसिकली कॉन्सेप्ट दे रहा है एंड गेट का, और गेट का, नॉट गेट का। अब बेसिकली इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए आपको पहले गेट्स का आना चाहिए। अगर तो आपको गेट आते हैं तो ठीक है, वेल एंड गुड है। अगर नहीं आते तो सिंपली आप गूगल पे जाके वहाँ पे सर्च कर लीजिएगा गेट्स का कॉन्सेप्ट, तो आपको वहाँ पे ज़्यादा तौर पर समझ आ जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पे हमसे पूछ रहा है कि अगर आपके पास ये गेट्स दिए गए हों A B C D E F G H, तो आप उनको किस तरह से इनपुट देंगे कि हमारे पास जो आंसर है वो इक्वल टू हमारे पास वन हो, ठीक है। कि हमारे पास जो यहाँ पे आउटपुट बने ना वो वन आए, वो किस हिसाब से हम लोग इसको इनपुट करेंगे। तो हम ए बी को वन इनपुट करेंगे, सी डी को भी हम लोग यहाँ पे जीरो जीरो इनपुट करेंगे, उसके बाद फिर हमारे पास ई एफ को भी हम वन वन इनपुट कर रहे होंगे, और हमारे पास जी एच जो है इसको भी हम यहाँ पे जीरो जीरो इनपुट कर रहे होंगे। अगर हम ये इनपुट करते हैं तो हमारे पास आंसर जो है वो यहाँ पे वन प्रोड्यूस होके आ जाता है। बस यही आज की असाइनमेंट थी। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ आ गई कि फिर भी कोई जहन में क्यूरी हो तो आप पूछ सकते हैं। बाकी ध्यान से असाइनमेंट करें और क्विज़ के ऊपर ज़्यादा फोकस करें क्योंकि क्विज़ आपके ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं।
बाकी पेड असाइनमेंट क्विज जीडीबी करवाने के लिए और लेक्चर्स वाचिंग करवाने के लिए आप मुझसे व्हाट्सएप पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।